महाराष्ट्र के नांदेड़ और औरंगाबाद के बाद अब nagpur के सरकारी अस्पताल में भी पिछले 24 घंटे में 23 लोगों की मौत की खबर है, लेकिन इस खबर का खंडन nagpur सरकारी मेडिकल अस्पताल के डीन राज गजभिये ने किया है। उन्होंने बताया कि nagpur के सरकारी अस्पताल में पिछले 24 घंटे के भीतर मेयो और मेडिकल में कुल 23 लोगों की मौत हुई है और ये आंकड़ा हर रोज का है। nagpur के इन दोनों सरकारी अस्पताल में हर रोज का डेथ रेट एवरेज 20 से 22 है और हर वर्ष मौत का आंकड़ा एक जैसा ही है, इसमें कोई बदलाव नहीं है। nagpur सरकारी मेडिकल अस्पताल के डीन राज गजभिये ने बताया कि nagpur के मेडिकल अस्पताल में 1500 बेड है, जहां हर रोज मरीज भर्ती होते हैं। इन अस्पतालों में निजी अस्पताल से आईसीयू में भर्ती होने वाले सर्वाधिक मरीज आते हैं, जिसके इलाज के 24 घंटे के भीतर ही मौत हो जाती है। अस्पताल में दवाई का शॉर्टेज नहीं है, न ही हमें किसी भी प्रकार के फंड की कमी है, जिससे जो ये लावा जलाया जा रहा है यह सर्वथा अनुचित है।
ये जो news चल रही है ये बिल्कुल गलत news है और ऐसे ऐसे में से जैसे 35 से 40 डेथ नांदेड़ में हुई है, वैसे में यहाँ पर कोई भी प्रकार नहीं है। यहाँ पर मेडिकल कॉलेज में ओवरऑल 14 डेथ हुई है और ये 14 डेथ ये गए 24 घंटे में हुई है और ओवरऑल मेडिकल का एवरेज ये 10 से 12 डेथ पर डे का ऐसा रहता है। ये 1900 बेड का हॉस्पिटल है और यहाँ पर सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है, यहाँ पर ट्रॉमा भी है और उसके कारण और ये टर्शरी सेंटर है, यहाँ पर अनेक पेशेंट्स बहुत गंभीर हालत में रेफ़र हो करके आते हैं। ओवरऑल 10 से 12 ये मेडिकल कॉलेज का रोज़ का डेथ रेट है और ये कई सालों से है और कभी 6 से 7 पेशेंट्स का डेथ रेट रहता है, कभी 14 से 15 रहता है। ओवरऑल जो एवरेज में डेथ रेट है वो 10 से 12 पेशेंट्स का पर डे रहता है। यहाँ पर मैक्सिमम पेशेंट्स इसमें से भी बाहर से जो रेफ़र हुए गंभीर रुग्ण रहते हैं, बाहर के प्राइवेट हॉस्पिटल में जो गरीब पेशेंट्स एडमिट होते हैं और जब उनके पैसे ख़त्म हो जाते हैं और वो आईसीयू में वगैरह उन वो अफोर्ड नहीं कर सकते, तो ऐसे कंडी ऐसे इसमें वो गंभीर रुग्णों को उनके पैसे ख़त्म होने के कारण प्राइवेट हॉस्पिटल से काफ़ी बार यहाँ पर रेफ़र करते हैं। मैक्सिमम ये पेशेंट्स ऐसे ही रहते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आईसीयू है, 3 आईसीयू है, मेडिसिन आईसीयू है, सर्जिकल आईसीयू है, पीडियाट्रिक्स आईसीयू है। उसके व्यतिरिक्त यहाँ पर ट्रॉमा केयर सेंटर है और सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के आईसीयू है। इसमें सब एक्सीडेंट के पेशेंट ऐसे गंभीर रुग्ण रहते हैं। ओवरऑल यहाँ का डेथ रेट 10 से 12 है। जो news में आ रहा है कि यहाँ पर भी नांदेड़ के समान कुछ घटना हुई है, इसमें कोई भी तथ्य नहीं है। यहाँ पर मेडिसिन का एडिक्वेट स्टॉक है हमारे हॉस्पिटल में। आ, सब परचेसिंग हम डीपीडीसी के थ्रू हम करते हैं। ये बार हमको तेरह कोटी रुपए थर्टीन क्रोर्स डीपीडीसी में से मिले हुए हैं। मेडिकल कॉलेज के लिए थर्टीन क्रोर्स हमको सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के लिए मिले हुए हैं और इसमें से हम सब मेडिसिन्स परचेस करते हैं और उसके कारण यहाँ पर मेडिसिन्स की कोई भी कमतरता नहीं है, सब मेडिसिन्स यहाँ पर अवेलेबल है। पहले मेडिसिन्स ये हाफकिन के थ्रू खरीदी होकर के हमको भेजी जाती थी। वो खरीदी में काफ़ी सारे ये रहते थे, यानी उतना रेगुलर बेसिस पे हमको वो परचेस नहीं होती थी हाफकिन के थ्रू। उसके कारण थोड़ा मेडिसिन का तुटवड़ा पहले रहता था, लेकिन अभी कोर्ट के द्वारा भी एक जीआर आने से दस दस परसेंट से तीस परसेंट तक हमको लोकल लेवल पे परचेस करने की क्षमता बढ़ाने से वो भी अभी काफ़ी कम हो गया है। लेकिन डीपीडीसी के फंड के थ्रू हमें अभी सब मेडिसिन्स उपलब्ध है और हमने ऑलरेडी हमारे पास में तीन महीने का स्टॉक अभी भी मौजूद है और यहाँ पर सलाइन की या सर्जिकल साहित्य की या मेडिसिन्स की कोई भी कमतरता नहीं, उसी के कारण मेनली रहती है। ये जो बाहर से पेशेंट्स रेफ़र हुए आते हैं, गरीब आदमी जब बाहर के प्राइवेट दवाखाने में जाता है और जब उसके पैसे ख़त्म हो, हो जाते हैं तब फाइनली वो मरने के लिए, मरने के स्टेज पे जब आता है तब वो मेडिकल कॉलेज में ऐसे पेशेंट्स को रेफ़र कर देते हैं और इन्हीं के कारण ये डेथ रेट बढ़ा हुआ है।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।